Everyone welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। सड़क किनारे बाइक खड़ी करके ट्रेन के आगे कूदे शिक्षा मित्र की मौत। एसटीएफ की निगरानी में आज होगी 9,534 पदों के लिए दरोगा भर्ती परीक्षा। दो साल से गैरहाजिर शिक्षक होंगे बर्खास्त। परीक्षा के एक माह बाद भी रिजल्ट का इंतजार। शिक्षकों का एरियर भुगतान न होने पर बिफरा शिक्षक संघ। निलंबित होने पर शिक्षक ने प्रधानाध्यापिका से की अभद्रता व गाली गलौज। जेल में बंद गुरुजी, शिक्षक स्टाफ को जानकारी नहीं। स्कूल की थाली, गिलास व गेहूँ ले जाते प्रधानाध्यापक का वीडियो वायरल। उनतीस बेसिक शिक्षकों का अगले आदेश तक वेतन बाधित। जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का आ जाएगा परिणाम। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB YouTube channel पर। सड़क किनारे बाइक खड़ी करके ट्रेन के आगे कूदे शिक्षा मित्र की मौत। उझानी बदायूं रेलवे लाइन के पास सड़क किनारे बाइक खड़ी करके शिक्षा मित्र अखिलेश दिवाकर ट्रेन के आगे कूद पड़ा। इंजन की चपेट में आने से मौके पर ही मौत हो गई। शिनाख्त मृतक की जेब में मिली एमएसटी से हुई। अखिलेश बरेली के बिशारतगंज स्कूल में तैनात थे। आत्महत्या करने की वजह को लेकर पशुपेश के बीच पुलिस ने पोस्टमार्टम कराया। मृतक शिक्षा मित्र अखिलेश दिवाकर छत्तीस गौतमपुरी मोहल्ले में बड़ी माता मंदिर के नज़दीक रहते थे। वह घर से बाइक लेकर बुधवार सुबह निकले थे। दोपहर करीब बाईस बारह बजे बसोमा रेल फाटक के पास सड़क किनारे बाइक खड़ी कर दी। पुलिस के मुताबिक खेतों पर काम कर रहे लोगों ने बताया कि बाइक खड़ी करने से पहले वह कुछ देर बैठे रहे। उसी दौरान कासगंज की ओर से बरेली जा रही ट्रेन को देख वह पटरी पर पहुँच गए। चालक ने ट्रेन की रफ्तार धीमी भी कर ली, लेकिन वह इंजन के आगे कूद पड़े। इससे उनकी मौके पर मौत हो गई। यही बात ट्रेन के चालक ने स्टेशन मास्टर विपिन कुमार को बताई। बकौल स्टेशन मास्टर लाइन पर युवक नजर आते ही चालक ने हार्न भी बजाया। स्टेशन मास्टर से मीमो मिलने के बाद मौके पर पहुँचे दरोगा अवधेश कुमार ने शव को पास से मोबाइल, बाइक और शराब के दो खाली क्वार्टर समेत नमकीन का पाउच बरामद किया। शिक्षा मित्र की जेब से निकली एमएसटी से नाम और पते के बारे में जानकारी की। प्रभारी निरीक्षक विजेंद्र सिंह ने बताया कि मामला आत्महत्या का है। उनके परिजन से बात हुई है। परिवार के लोगों ने फिलहाल इसकी कोई वजह नहीं बताई है, लेकिन पड़ोसियों से पता लगा कि वह कुछ एक महीनों से शराब पीने लगे थे। एसटीएफ की निगरानी में आज होगी नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए दरोगा भर्ती परीक्षा। लखनऊ, उत्तर प्रदेश पुलिस में नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए दरोगा भर्ती परीक्षा शुक्रवार को स्पेशल टास्क फोर्स की निगरानी में आरंभ होगी। पंद्रह जिलों में स्थापित अट्ठानवे परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस के इतिहास में यह अब तक की सबसे बड़ी दरोगा भर्ती परीक्षा है, जिसकी ऑनलाइन लिखित परीक्षा तीन चरणों में होगी। परीक्षा में बारह दशमलव तीन सात लाख से अधिक अभ्यर्थी हिस्सा लेंगे। उप निरीक्षक, नागरिक पुलिस, पुरुष व महिला पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर, पीएससी व अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के कुल नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए ऑनलाइन लिखित परीक्षा में कड़े बंदोबस्त होंगे। परीक्षा केंद्र में केंद्र अधीक्षक के अलावा कोई मोबाइल नहीं ले जा सकेगा। एसटीएफ की निगरानी में आज होगी नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए दरोगा भर्ती परीक्षा।
डीजी बोर्ड आर के विश्वकर्मा ने बताया कि 12 से 17 नवंबर के मध्य पहले चरण में, 19 से 24 नवंबर के मध्य दूसरे चरण में तथा 27 नवंबर से 2 दिसंबर के मध्य तीसरे चरण में लिखित परीक्षा होगी। दो साल से गैर हाजिर शिक्षक होंगे बर्खास्त। प्रयागराज प्राथमिक और पूर्व माध्यमिक विद्यालयों के लापरवाह शिक्षकों के खिलाफ बेसिक शिक्षा अधिकारी ने सख्ती करनी शुरू कर दी है। लंबे समय से बिना बताए अनुपस्थित चार शिक्षकों को बीएसए ने नोटिस जारी किया है। इसमें कहा है कि 16 नवंबर तक स्कूल में उपस्थित हों, अन्यथा उन्हें बर्खास्त कर दिया जाएगा। इनमें एक शिक्षक तो दो साल से गैर हाजिर है। पिछले दिनों बीएसए प्रवीण कुमार तिवारी ने गैर हाजिर चल रहे शिक्षकों की सूची बनवाई। उन्होंने बताया कि प्राथमिक विद्यालय इसौटा मेजा के विद्याकांत सिंह चार सितंबर 2019 से बिना कारण बताए गैर हाजिर हैं। ऐसे ही पूर्व माध्यमिक विद्यालय डेराग दाई सोरांव की सहायक अध्यापिका वान्या गंगवार चौदह अक्टूबर 2020 से बिना बताए स्कूल नहीं आ रही हैं। प्राथमिक विद्यालय खजुरी करछना की सहायक अध्यापिका तेजल जैन एक जुलाई 2020 और प्राथमिक विद्यालय देवरिया बहरिया के सहायक अध्यापिका दिव्या वर्मा नौ जनवरी से 2021 से अनुपस्थित हैं। बीएसए के मुताबिक अंतिम नोटिस के बाद बर्खास्तगी होगी। परीक्षा के एक माह बाद भी रिजल्ट का इंतजार। यूपी बोर्ड की अंक सुधार परीक्षा नवंबर के पहले सप्ताह में घोषित होना था परिणाम। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने यूपी बोर्ड 2021 की परीक्षा परिणाम से असंतुष्ट अभ्यर्थियों के लिए अंक सुधार परीक्षा आयोजित की थी। 6 अक्टूबर को संपन्न हुई सूबे में अंक सुधार परीक्षा के लिए हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के लगभग उन्यासी हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आवेदन के समय बोर्ड की ओर से दावा किया गया था कि नवंबर के पहले सप्ताह तक परिणाम जारी कर दिया जाएगा, लेकिन परीक्षा समाप्त होने के बाद भी अब तक परिणाम जारी नहीं हुआ। परिणाम कब जारी होगा, इसको लेकर शिक्षा विभाग के अफसर कुछ बोलने को तैयार नहीं है। वहीं परिणाम जारी न होने से अभ्यर्थी परेशान हैं। माध्यमिक शिक्षा परिषद ने कोरोना वायरस के चलते यूपी बोर्ड सत्र 2021 की परीक्षा नहीं आयोजित की। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के अभ्यर्थियों को निर्धारित फार्मूले पर अंक प्रदान कर परिणाम घोषित कर दिया। 31 जुलाई को परिणाम जारी होने के बाद तमाम अभ्यर्थियों ने शिकायत की, कहा कि उन्हें जो नंबर विद्यालय की ओर से भेजे गए थे उससे बहुत कम अंक मिले हैं। बड़ी संख्या में अभ्यर्थी परीक्षा परिणाम से असंतुष्ट रहे। इस पर यूपी बोर्ड ने अंक सुधार परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों से आवेदन लिया। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में लगभग उन्यासी हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। अंक सुधार परीक्षा 18 सितंबर से शुरू 6 अक्टूबर को संपन्न हुई थी। उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 9 अक्टूबर से शुरू हुआ था। यूपी बोर्ड के सचिव डॉक्टर दिव्यकांत शुक्ला के मुताबिक अंक सुधार परीक्षा के उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पूरा कर लिया गया है। अंक सुधार परीक्षा का परिणाम घोषित करने की तैयारी की जा रही है। शिक्षकों का एरियर भुगतान न होने पर विफरा शिक्षक संघ संत कबीरनगर उत्तर प्रदेशीय प्राथमिक शिक्षक संघ की एक बैठक गुरुवार को जिला मुख्यालय पर आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता जिला अध्यक्ष अंबिका देवी यादव ने की। बैठक में शिक्षकों की समस्याओं पर चर्चा करने के साथ ही उसके निस्तारण के लिए अधिकारियों से बात की। इसके अलावा पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर 30 नवंबर को लखनऊ में आयोजित धरने को सफल बनाने के लिए रणनीति तैयार की गई। जिलाध्यक्ष अंबिका देवी यादव ने कहा कि पुरानी पेंशन को लेकर लखनऊ में आयोजित धरने में प्रत्येक ब्लॉक से एक एक बस जाएगी। इसके अलावा बड़ी संख्या में शिक्षक अपने साधन से भी धरने में शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि स्कूल खुले महीनों बीत गए हैं, लेकिन अभी तक एमडीएम का पैसा नहीं भेजा गया है। शिक्षक अपने पास से पैसा लगाकर एमडीएम बनवा रहे हैं। यदि तत्काल खातों में धन नहीं भेजा गया तो सभी विद्यालयों पर एमडीएम पूरी तरह से ठप कर दिया जाएगा। जिलाध्यक्ष ने कहा कि नवनियुक्त शिक्षकों के एरियर का भुगतान नहीं हो रहा है, जबकि पत्रावली महीनों से लेखा कार्यालय में पड़ी है। तत्काल उसका भुगतान किया जाएगा, नहीं तो इसको लेकर बृहद आंदोलन किया जाएगा। इस दौरान शिवानंद मिश्र, रामचंद्र यादव, ओम प्रकाश यादव, उदय प्रताप यादव, मुबारक अली, अरुण कुमार मिश्र, शोएब अहमद, मोहम्मद आजम, शिवचरण गुप्ता, जफीर अली, शुएब अहमद आदि मौजूद रहे। निलंबित होने पर शिक्षक ने प्रधानाध्यापिका से की अभद्रता व गाली गलौज। कानपुर देहात रसूलाबाद उच्च प्राथमिक विद्यालय भीठी कुर्सी के निलंबित शिक्षक ने गुरुवार को कार्यमुक्त होने की सूचना पर प्रधानाध्यापिका से अभद्रता की। इस पर हेडमास्टर ने उच्च अधिकारियों को सूचना देने के साथ पुलिस से शिकायत की। उच्च प्राथमिक विद्यालय भीटी कुर्सी के प्रधानाध्यापिका सरिता देवी ने बताया कि विद्यालय के सहायक अध्यापक विनोद कुमार को छात्रों एवं सहकर्मियों से दुर्व्यवहार करने व अनुशासनहीनता के कारण बीएसए ने तीस अक्टूबर को निलंबित कर दिया था। निलंबन अवधि में उच्च प्राथमिक विद्यालय भवानीपुर में संबद्ध रहकर शिक्षण कार्य करने के निर्देश दिए गए थे। उक्त निर्देश के अनुपालन में गुरुवार को हेडमास्टर ने विद्यालय के पत्र व्यवहार रजिस्टर में सहायक अध्यापक को कार्यमुक्त करते हुए निलंबन आदेश सौंपा। साथ ही पत्र व्यवहार रजिस्टर में हस्ताक्षर करने को कहा। इससे वह भड़क गए और गाली गलौज करने लगे। छात्र छात्राओं के सामने अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर अपमानित किया। जेल में बंद गुरुजी शिक्षक स्टाफ को जानकारी नहीं, अब निलंबन की तैयारी। एक विवाद में मथुरा जेल में बंद एक शिक्षक के संबंध में स्कूल के शिक्षकों को भी जानकारी नहीं थी। जब बीईओ को स्कूल पहुँचने पर शिक्षक के कई दिन से न आने की जानकारी मिली तो उन्होंने पूछताछ की। शिक्षक की बहन के द्वारा शिक्षक के जेल जाने की जानकारी मिलने पर बीईओ ने बीएसए को आख्या भेजी है। बीते दिनों एका खंड शिक्षा अधिकारी रामरूप ने नगला मुरली की स्कूल का निरीक्षण किया। इस दौरान स्कूल में तैनात शिक्षक अजय सिंह गैर हाजिर मिले। शिक्षक के संबंध में अन्य शिक्षक भी नहीं बता पाए, पर इस पर बीईओ ने उक्त शिक्षक को फोन मिलवाया तो वो भी बंद था। बीईओ ने शिक्षक के संबंध में जानकारी की तो शिक्षक की बहन ने एक पत्र के माध्यम से बताया कि फरा मथुरा में मोहल्ले के ही एक व्यक्ति ने द्वेषवश शिक्षक को झूठे मुकदमे में जेल भिजवा दिया है। बीईओ राम स्वरूप का कहना है कि शिक्षक के संबंध में बेसिक शिक्षा अधिकारी को आख्या भेज रहे हैं। बीईओ ने फोन पर एक शिक्षक के जेल में बंद होने की जानकारी दी है। उनकी आख्या आते ही शिक्षक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। स्कूल के थाली गिलास व गेहूँ ले जाते प्रधानाध्यापक का वीडियो वायरल। इलिया चंदौली छुट्टी के दिन बुधवार को कौड़िहार स्थित कंपोजिट विद्यालय के प्रधानाध्यापक का स्कूल के लिए आई नई थालियाँ, गिलास और गेहूँ घर ले जाने का वीडियो वायरल हुआ। बृहस्पतिवार को पहुँचे शहाबगंज के खंड शिक्षा अधिकारी अरविंद यादव ने पूरे प्रकरण की जाँच की, कहा कि इसकी रिपोर्ट बीएसए को दी जाएगी। वायरल वीडियो में प्रधानाध्यापक के साथ उनका पुत्र हेलमेट लगाए हैं। ग्रामीणों ने दोनों को पकड़ लिया है।
उनतीस बेसिक शिक्षकों का अगले आदेश तक वेतन बाधित। गोरखपुर जनपद के बेलाघाट विकासखंड के परिषदीय स्कूलों में अनुपस्थित रहे शिक्षकों में से गुरुवार को जहां चार निलंबित कर दिए गए हैं, वहीं उनतीस का अगले आदेश तक वेतन बाधित कर दिया गया है। यह कार्रवाई खंड शिक्षा अधिकारी की रिपोर्ट पर बीएसए ने की। ये सभी शिक्षक जिलाधिकारी के निर्देश पर शिक्षा की गुणवत्ता योजनाओं के प्रभावी संचालन व शिक्षकों की उपस्थिति को लेकर बाईस अक्टूबर को जिला स्तरीय अधिकारियों के निरीक्षण के दौरान स्कूलों से अनुपस्थित मिले थे। डीएम विजय किरण आनंद के निर्देश पर जिला विकास अधिकारी ने प्राथमिक स्कूल झिंझिनी बेलाघाट का निरीक्षण किया। इस दौरान सहायक अध्यापक नरेंद्र कुमार त्रिपाठी अनुपस्थित मिले। जानकारी करने पर पता चला कि वह स्कूल में अनवरत अनुपस्थित रहते हैं। जांच रिपोर्ट के आधार पर शिक्षक को निलंबित करते हुए बीआरसी गोला से संबद्ध करते हुए खंड शिक्षा अधिकारी खजनी नीलेश पांडे को जांच अधिकारी नियुक्त किया गया है। इसी प्रकार पूर्व माध्यमिक ढबिया बेलाघाट से निरीक्षण में अनुपस्थित मिलने पर सहायक अध्यापक सत्येंद्र सिंह को निलंबित कर उरुआ बीआरसी से संबद्ध करते हुए खंड शिक्षा अधिकारी गोला राजेश बैस को जांच अधिकारी प्राथमिक विद्यालय कुआं के निरीक्षण में अनुपस्थित रहने पर सहायक अध्यापक कृपा शंकर पति त्रिपाठी को निलंबित कर खजनी बीआरसी से संबद्ध कर खंड शिक्षा अधिकारी पिपरौली विजय कुमार ओझा को जांच अधिकारी तथा प्राथमिक विद्यालय बेलाघाट प्रथम के निरीक्षण में अनुपस्थित मिलने पर सहायक अध्यापक निधि यादव को निलंबित कर बीआरसी बेलाघाट से संबद्ध कर खंड शिक्षा अधिकारी सहजनवा को जांच अधिकारी नियुक्त किया गया है। स्पष्टीकरण संतोषजनक नहीं मिलने पर वेतन बाधित। निरीक्षण में अनुपस्थित शिक्षकों से डीएम के निर्देश पर स्पष्टीकरण तलब किए गए, लेकिन खंड शिक्षा अधिकारी बेलाघाट को संतोषजनक स्पष्टीकरण उपलब्ध नहीं कराने पर उनतीस के विरुद्ध बीएसए रामेंद्र कुमार सिंह ने अग्रिम आदेश तक वेतन बाधित करने की कार्रवाई की। जूनियर हाई स्कूल भर्ती का आ जाएगा परिणाम। प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक की कमी से जूझ रहे प्रदेश के एडेड जूनियर हाई स्कूलों को राहत मिलने वाली है। कुल अठारह सौ चौरानवे पदों पर भर्ती के लिए सत्रह अक्टूबर को कराई गई लिखित परीक्षा का परिणाम उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी की ओर से शुक्रवार को जारी किया जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।